हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस सेशन में मैं आप लोगों के लिए CTET science NCERT series यहाँ पे कंटिन्यू करूंगी और आज इस सीरीज का है यहाँ पे डे 24, जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पे डिस्कस करूंगी। एक है फ्रिक्शन यानी कि घर्षण का और एक है हीट यानी कि ऊष्मा का। और इन दोनों चैप्टर से जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए वे सभी हम यहाँ पे कवर करेंगे ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे तरीके से इन दोनों चैप्टर का यहाँ पे कंबाइन हो। और दो चैप्टर मैं आप लोगों के साथ इसलिए कवर कर रही हूँ ताकि आप लोगों का सिलेबस जो है वो मिड ऑफ नवंबर तक यहाँ पे आपका कंप्लीट हो, ताकि आप मिड ऑफ नवंबर से लेकर 15 दिसंबर तक अपनी रिवीजन यहाँ पे कर पाए। तो चलिए आज के इंपॉर्टेंट सेशन यहाँ पे शुरू करते हैं। और अगर आप बिगनर हैं और ये वीडियो आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे देख रहे हैं और ये क्लास आपको पसंद आती है तो इससे पहले की जो साइंस और मैथ्स की क्लास मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है वो क्लासेस का जो शेड्यूल है आप लोगों का, साइंस की क्लासेस आपकी मंडे, वेंसडे, फ्राइडे और संडे मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करती हूँ, जबकि मैथ्स की क्लासेस का जो शेड्यूल है वह आपके साथ ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे यहाँ पे शेयर होता है। ये सभी क्लासेस आप लोगों की रिकॉर्डेड मैनर में होती है, तो इसी वजह से मैं टेलीग्राम ग्रुप पे क्लासेस का लिंक यहाँ पे ज्वाइन करती हूँ और क्लासेस का लिंक जो है आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, जिसके लिए आपको यहाँ पे कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक और जो साइंस और मैथ्स की जो प्लेलिस्ट है वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, तो आप उन क्लासेस को यहाँ पे देख सकते हैं ताकि सारी चीजें एक साथ आपकी कंबाइन हो। एनसीईआरटी में ये कंटेंट डिफरेंट तरीके से दिया गया है और जब आपके एग्जामिनर क्वेश्चन पूछते हैं तो आपको एग्जाम ओरिएंटेड चीजें पता होनी चाहिए, जो कि आपको ये क्लासेस से हेल्प मिलेगी। इसके अलावा अगर आप बिगिनर हैं या फिर 2 से 3 अटेम्प्ट से सीटेट एग्जाम दे रहे हैं, specially paper 2 math science, but आप लोगों का एग्जाम यहाँ पे क्लियर नहीं हो रहा और आप लोगों को एग्जैक्टली पता नहीं चल रहा कि आप लोगों का स्कोर कहाँ पे नहीं बढ़ रहा, तो आप चाहें तो मेरे खुद के हैंड रिटन नोट्स यहाँ पे ले सकते हैं, जो कि एग्जाम ओरिएंटेड यहाँ पे कंटेंट आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा, जो कि स्पेसिफिकली चैप्टर वाइज है और वही आप लोगों के टाइप हैं जो कि आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं with solve previous year paper. ये सभी चीजें आपकी पेड फॉर्म में अवेलेबल है, जिसके लिए आपको इस नंबर पे मैसेज करना होगा। अब चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को यहाँ पे शुरू करते हैं और पहले हीट यानी कि ऊष्मा इस चैप्टर को हम डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम फ्रिक्शन यानी कि घर्षण को देखेंगे। तो अगर मैं सबसे पहले आपसे यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट टर्म की बात करूं, सबसे पहला है हीट यानी कि ऊष्मा और दूसरा है यहाँ पे ताप यानी कि टेम्परेचर। तो देखिए दोनों में क्या चीजें आपके कॉमन है और दोनों में क्या डिफरेंस है, एग्जामिनर कैसे क्वेश्चन पूछते हैं। तो अगर हम यहाँ पे ऊष्मा की बात करें तो जो हीट होता है ये क्या है, ये आपका फॉर्म ऑफ एनर्जी है, यानी कि जो हम लोगों के आसपास ऊर्जा होती है उसका ही क्या है, एक रूप है, यानी कि ये एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। और इसकी एक और इंपॉर्टेंट बात है कि ये आपका ट्रांसफर होता है, ये आपका क्या होता है, ये आपका ट्रांसफर होता है फ्रॉम वन ऑब्जेक्ट, यानी कि एक वस्तु से दूसरे वस्तु में ये ट्रांसफर होता है। अब आप कहेंगे कि ये तो आपकी हीट की डेफिनेशन है, अब आपके एग्जामिनर किस तरीके से क्वेश्चन पूछेंगे सब कुछ आपको यहाँ पे पता चलेगा। सबसे पहले तो हीट क्या है, एक तरीके से फॉर्म ऑफ एनर्जी है, ऊष्मा का ही एक क्या है, ये स्रोत है। इसके अलावा ये एक वस्तु से दूसरे वस्तु में क्या होता है, ये आपका ट्रांसफर होता है। और अगर हम यहाँ पे टेम्परेचर की बात करें तो टेम्परेचर हमें बताता है कि कोई चीज कितनी आपकी हॉट है या फिर कितनी आपकी कोल्ड, यानी कि ये किसी चीज का, वो चीज कितनी ठंडी है या वो चीज कितनी गर्म है, उस चीज के बारे में बताता है। अब आप कहेंगे कि इस कॉन्सेप्ट से हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कैसे सॉल्व होंगे। अब मैं आप लोगों के सामने कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे दे रही हूँ, जैसे कि आप लोगों के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में इस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया कि एक बड़ा सा बीकर है जो कि कितने का है, यहाँ पे है 500 ml का ये बीकर है, ठीक है जी, 500 ml का ये बीकर है। और यहाँ पर आपको दो छोटे-छोटे बीकर दिए गए, बीकर ए और बीकर बी, इस तरीके से आपको दिया गया। और इस बीकर में आपने क्या किया, इस बीकर में आपने 300 ml जो है वो पानी भर दिया, वो भी कहाँ से, इसके अंदर में से, ठीक है जी। यानी कि 500 ml का एक बीकर है जिसमें से बीकर ए में आपने 300 ml पानी जो है वो भर दिया और बीकर बी में आपने क्या किया, 200 ml पानी भर दिया। अब प्रश्न आपसे ये पूछा जाएगा कि जब बड़े बीकर में से छोटे बीकर में आपका पानी यहाँ पे खाली किया गया, तब आपको ये बताना है कि इसमें आप लोगों का जो यहाँ पे हीट है यानी कि ऊष्मा है, वे आपकी किसकी ज्यादा होगी, बीकर ए की या बीकर बी की, और टेम्परेचर जो ताप है वे किसका ज्यादा होगा। तो इस तरीके का क्वेश्चन यहाँ पे जनरली प्रीवियस ईयर में पूछा गया है कि इसमें आपको यहाँ पे बताना है कि किसका यहाँ पे हीट यानी कि ऊष्मा ज्यादा है और किसका ताप ज्यादा है। तो इस चीज को आप अच्छे से समझिएगा और कहीं पे लिख भी लीजिएगा। अगर एक बीकर से, जो कि एक गर्म पानी यहाँ पे ले रहा है, अगर एक बीकर से हम दूसरे बीकर में या तीसरे बीकर में, किसी भी बीकर में अगर हम सेम पानी को खाली करते हैं तो जो उसका ताप होता है, जो उसका टेम्परेचर होता है, ये आपका सेम होगा।
ये इस पे निर्भर नहीं करेगा कि कितना पानी खाली किया गया, बस अगर पानी यहाँ से यहाँ ट्रांसफर किया गया है तो उसका टेम्परेचर जो है इसका भी सेम होगा, इसका भी सेम होगा, इसका भी सेम होगा। बट अगर हम ऊष्मा की बात करें तो जैसा कि मैंने कहा कि ये एनर्जी का एक फॉर्म है जो कि ट्रांसफर होता है एक बॉडी से बॉडी, तो जिसका ज्यादा यहाँ पे जिसमें ज्यादा अमाउंट होगा यानी कि 300 वाले में ज्यादा हीट होगी यहाँ पे बी वाले के कंपैरिजन। तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए। बस इस क्वेश्चन के टाइप को आप आराम से समझिएगा कि एक बड़े से बीकर से दो छोटे-छोटे बीकर में अगर यहाँ पर, अ, पानी को ट्रांसफर किया गया तो कौन सी चीज सेम रहेगी और कौन सी चीज बदल जाएगी। तो ये आपकी यानी कि हीट जो है वो आपका चेंज हो जाती है। कितने टाइप के क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे गए मैं सभी आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूंगी। इसके अलावा ताप जो है, ताप यहाँ पे कोई ज्यादा कम नहीं होता, ताप यहाँ पे बराबर होता है। I hope ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। इसके अलावा आपके एग्जामिनर यहाँ पे हीट से और क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, जैसे कि, अ, यहाँ पे हम लोगों ने दो सर्कुलर डिस्क जो है वहां पे बना दिए, एक अंदर से छोटा वाला एक बाहर से बड़ा वाला। अगर मैं इसको हीट करूंगी, अगर मैं क्या करूंगी, इसमें ऊष्मा दूंगी, इसको अगर मैं हीट करूंगी तो इसके साथ क्या होगा। तो आपने जनरली सुना होगा कि कोई भी मेटल का ब्लॉक वगैरह होता है उसको अगर हम हीट करते हैं तो हीट करने से ये दोनों के दोनों क्या होंगे, एक्सपैंड होंगे। अब आप कहोगे कि हमें कैसे पता चलेगा एक्सपैंड हो रहे हैं, तो आप उसको देख सकते हो। और साथ ही साथ यही चीज आपको कहाँ पर देखने को मिलती है, यही चीज आपको रेलवे की ट्रैक में देखने को मिलती है कि रेलवे के जो ट्रैक होते हैं उसके बीच में गैप पहले से बनाए जाते हैं। अब वो गैप बनाया क्यों जाता है कि अगर दिन में बहुत तेज गर्मी होगी और बहुत तेज गर्मी से रेलवे के ट्रैक जो है वो गर्म हो जाएंगे तो वो एक्सपैंड होते हैं, और ऐसा ना हो कि उनको जगह ही ना मिले और आपके रेलवे की पटरी जो है वो आपकी डैमेज हो जाए। तो रेलवे के ट्रैक के बीच में गैप बनाया जाता है। गैप इसी वजह से बनाया जाता है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि, अ, जो आप लोगों के सब्सटेंस होते हैं, अ, जो मेटल लाइक सब्सटेंस होते हैं, अगर उसे गर्म किया जाएगा तो उसमें क्या होगा, वो आपकी एक्सपैंड होगी, वे आपकी फैलने लग जाएगी। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों के साथ हीट और टेम्परेचर का जो रिलेशन है वो यहाँ पे डिस्कस किया कि कभी भी आप एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में कोई चीज ट्रांसफर करते हो तो हीट जो है वो आपकी चेंज होती है, और हीट किसकी ज्यादा होगी, जिसमें ज्यादा अमाउंट ट्रांसफर किया होगा। जैसे कि यहाँ 300 ml ट्रांसफर था, यहाँ 200 ml ट्रांसफर था, तो हीट आपका किसका ज्यादा है, ए का ज्यादा है, बी का कम है। और टेम्परेचर यानी कि ताप की बात करें तो ताप दोनों का ही बराबर होता है। अब जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो टेम्परेचर होता है, ताप होता है, ये बताता है कि कोई चीज गर्म है या कोई चीज ठंडी है। अब ये कैसे बताएगा, इसको बताने के लिए हमारे आसपास होते हैं थर्मामीटर। अब थर्मामीटर जो होते हैं वे अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं। एक होता है आपका क्लिनिकल थर्मामीटर, एक होता है आपका लेबोरेटरी यानी कि प्रयोगशाला थर्मामीटर, और एक होता है मैक्सिमम मिनिमम थर्मामीटर। अगर हम एक-एक को यहाँ पे डिटेल में देखें तो देखिए क्लिनिकल थर्मामीटर जो होता है, जो डॉक्टरी थर्मामीटर होता है, ये किसके लिए होता है? ये बॉडी के टेम्परेचर को मापने के लिए होता है। तो सिंपल सी बात है, आप बीमार पड़ रहे हो, आपके बॉडी के टेम्परेचर को मापना है, तो यहाँ पे क्लिनिकल थर्मामीटर का प्रयोग किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम इसके रेंज की बात करें तो इसका रेंज होता है 35 डिग्री सेल्सियस से लेकर यहाँ पे 42 डिग्री सेल्सियस तक। तो ये रेंज आपको पता होना चाहिए, 35 डिग्री, 35 डिग्री से यहाँ पे 42 डिग्री सेल्सियस तक आपका रेंज होता है। और एक और चीज, हमारी बॉडी का टेम्परेचर भी इतना ही इसके आसपास ही वेरी करता है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट बात की जो हमारे बॉडी का टेम्परेचर होता है, जो एक नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर होता है, वो होता है 37 डिग्री सेल्सियस। ये सारी चीजें आपकी एनसीईआरटी के अंदर दे रखा है। और ये चैप्टर आप लोगों का एक और इंपॉर्टेंट चीज, ये आपका न्यू एनसीईआरटी और ओल्ड एनसीईआरटी दोनों में ही दे रखा है, तो मैं आप लोगों के साथ दोनों के ही मिक्स कंटेंट यहाँ पे डिस्कस कर रही हूँ। इसके अलावा अगर हम क्लिनिकल थर्मामीटर की बात करें तो इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा, और आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी इस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया है जो अभी मैं डिस्कस करूंगी, बट इससे पहले मैं लेबोरेटरी थर्मामीटर डिस्कस करती हूँ। अगर मैं लेबोरेटरी थर्मामीटर की बात करूं तो ये आपका जो ऑब्जेक्ट होते हैं उनका टेम्परेचर यहाँ पे मापने का काम करता है, ये आपको पता होना चाहिए। इसका जो रेंज है वो है माइनस टेन डिग्री से लेकर यहाँ पे 110 डिग्री सेल्सियस तक। तो इसका रेंज ज्यादा होता है, कोई चीज बहुत ठंडी भी हो सकती है, कोई चीज, अ, 100 डिग्री से ज्यादा का भी रेंज इसके अंदर देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे लेबोरेटरी थर्मामीटर और क्लिनिकल थर्मामीटर में जो हम ये आपका सेल्सियस स्केल देख रहे हैं, इसके अलावा एक और स्केल होती है केल्विन स्केल। केल्विन स्केल जो होता है वे आपका सेल्सियस प्लस 273.5 डिग्री, 273.5 के यहाँ पे बराबर होता है। तो सिंपल सी बात है, आपको ये रिलेशन इन दोनों के बीच में यहाँ पे पता होना चाहिए। इसके अलावा मैंने अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे बताया कि हमारा जो बॉडी का रेंज है वह आपका 35 डिग्री सेल्सियस से लेकर 42 तक होता है। तो कई बार आपको फ़ारेनहाइट में भी पूछा जाएगा, वे यहाँ पे 98.6 फ़ारेनहाइट के बराबर होता है। तो बेसिकली आपको सेल्सियस फ़ारेनहाइट दोनों में ही यहाँ पे पता होना चाहिए। और ये जो मैक्सिमम मिनिमम टेम्परेचर है ये किसके लिए होता है, ये आपका एक तरीके से एयर टेम्परेचर हम लोगों को यहाँ पे बताता है, जो कि आप लोगों के आसपास जो वेदर होता है, आपके क्लाइमेट वेदर का एक तरीके से वेदर रिपोर्ट आप लोग जब देखते हैं तो उसके अंदर आप मैक्सिमम मिनिमम टेम्परेचर यहाँ पे चेक करते हैं किसी भी जगह का। अब आप लोगों के एग्जामिनर इस टॉपिक से भी एक क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे कि एक बच्चा है, कोई भी स्टूडेंट है, यहाँ पे मान के चलिए कि अंकित है, अंकित को यहाँ पे फीवर है, ठीक है जी, अंकित को फीवर है और अंकित का जब टेम्परेचर यहाँ पे मेजर किया गया तो ये बताया गया कि उसको यहाँ पे देखिए मैंने लिखा है 101 डिग्री, 101 डिग्री और यहाँ पे मैंने लिखा है 102 डिग्री। अब ये बोला गया कि अंकित का जो ताप है वो 101 डिग्री से 2 पॉइंट ज्यादा है, तो यहाँ पे एक्चुअल में उसका टेम्परेचर कितना होगा ये आपको यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर अंकित को यहाँ पे फीवर है तो उसके लिए हम क्लिनिकल थर्मामीटर का यूज करेंगे, ये तो सभी को पता है। अब क्लिनिकल थर्मामीटर का आपको यहाँ पे जो लीस्ट काउंट है वो भी पता होना चाहिए। अब लीस्ट काउंट निकालते कैसे हैं, तो एक पॉइंट और दूसरे पॉइंट के बीच में जो गैप होता है क्लिनिकल थर्मामीटर में टोटल 5 का यहाँ पे गैप होता है। तो यहाँ पर हम एक बटे पांच यहाँ पे करेंगे तो वो आएगा 0.2। तो ये जो आपका क्लिनिकल थर्मामीटर है इसका लीस्ट काउंट जो होता है वे आपका कितना होता है, वे आपका होता है 0.2। और जो लेबोरेटरी थर्मामीटर होता है इसका लीस्ट काउंट जो होता है वे होता है 1, क्योंकि इसमें 10 का गैप होता है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अभी मैंने आपको क्या कहा कि अंकित को यहाँ पे फीवर है और उसका जो फीवर है वो 101 डिग्री से 0.2 ज्यादा है, तो 0.1 अगर हम देखेंगे तो 101.2 और 0.2 यानी कि 101.4, मतलब एक दो दो पॉइंट के हिसाब से बढ़ना है। 0.2 के हिसाब से अगर आप बढ़ते हुए आगे जाओगे तो अंकित को असल में फीवर कितना है, अंकित को असल में फीवर है 101.4 डिग्री। आई होप ये चीज आपको यहाँ पे क्लियर हुई होगी। अभी मैंने आप लोगों के साथ क्या-क्या कॉन्सेप्ट यहाँ पे डिस्कस किए कि बेसिकली हीट क्या होता है, टेम्परेचर क्या होता है, किसी सब्सटेंस से किसी सब्सटेंस में हम अगर चीजों को ट्रांसफर करते हैं तो किस तरीके से हीट और टेम्परेचर में एक रिलेशन संबंध देखने को मिलता है। अगर आपको किसी भी बॉडी का टेम्परेचर यहाँ पे मेजर करना हो तो आप किस तरीके से आप ये चीजें निकाल सकते हो, क्या-क्या हमारे रेंज होते हैं, हमने ये चीजें यहाँ पे डिस्कस की। इसके अलावा देखिए अभी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि जैसे हमने हीट चैप्टर के बारे में पढ़ा तो हीट के कई सारे फॉर्म होते हैं, उसको जरा हम यहाँ पे देखेंगे। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जैसे सी ब्रीज, लैंड ब्रीज, इसको कंप्लीट करने के बाद हम फ्रिक्शन चैप्टर की ओर बढ़ने वाले हैं। अब मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी कि हीट किस तरीके से आपकी ट्रांसफर हो सकती है और जिसके लिए एक डायग्राम यहाँ पे बना रखा है। अब अगर हम इस डायग्राम में यहाँ पे देखें तो इस डायग्राम के अंदर पानी जो है इस ये बॉईल हो रहा है और पानी बॉईल होते हुए मैंने तीन अलग-अलग चीजें यहाँ पे लिखी है। सबसे पहले लिखा है कंडक्शन। अब देखिए कंडक्शन जो है इस जगह पर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब कंडक्शन जो है ये आपका कब होता है, जब बॉडी जो होती है वे आपकी कैसे हो, ये आपकी डायरेक्ट यहाँ पर कांटेक्ट में हो, यानी कि अगर आप इस चीज को टच कर रहे हो या फिर ये चीज आपके टच में है तब आपको कंडक्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। धीरे धीरे ये जो चीजें हैं वो गर्म होके ये वाला एरिया गर्म होने लग जाएगा। इसके अलावा कंडक्शन जो होता है ये आपका मोस्टली किसमें होता है, सॉलिड और लिक्विड में आप लोगों को यहाँ पे कंडक्शन देखने को मिलता है। तो बेसिकली ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है कंडक्शन के लिए। जो हीट है क्या होती है, एक जगह से दूसरी जगह क्या हो रही होती है, ट्रांसफर हो रही होती है, और कंडक्शन के लिए डायरेक्ट कांटेक्ट की जरूरत होती है। अब कन्वेक्शन के अंदर की बात करें तो ये आपका मोस्टली वाटर और गैसेस स्टेट में यहाँ पे हो रहा होता है, क्योंकि जब पानी गर्म हो रहा होता है तो ये दोनों स्टेट यहाँ पे होती है। इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पे आपको सर्कुलर मोशन जो है वो देखने को मिलेगा। अब सर्कुलर मोशन कैसे, जो आपका पानी नीचे की साइड होता है वो जल्दी गर्म होता है और ये जल्दी गर्म होके कहाँ जाएगा, ये ऊपर की तरफ जाएगा और साइड वाइज जो ऊपर का पानी है वो नीचे की तरफ आएगा, तो पूरा एक सर्कल इस तरीके से बनता है। तो कन्वेक्शन जो है वाटर मॉलिक्यूल में होगा और रेडिएशन जो है जैसे कि आपके सन के आपकी रेडिएशन होती है उसी तरीके से हीट वेव यहाँ पे विकिरण करेंगे। और विकिरण में अगर आप यहाँ पे देखते हो तो इसके लिए आपको कोई भी मोस्टली मीडियम जो है होता है ये आपका रिक्वायर्ड नहीं होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आपको पता होने चाहिए। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें तो तीन अलग-अलग मैंने फिगर लिए हैं, एक मैंने स्पून लिया है, एक मैंने यहाँ पे ग्लास का एक, अ, जो, जो यहाँ पे ग्लास है वो लिया हुआ है, इसके अलावा एक मैंने वुड यानी कि लकड़ी लिया हुआ है। अब अगर हम इन तीनों को पूरे रात के लिए रेफ्रिजरेटर में रखते हैं तो इसके बाद इनका टेम्परेचर किसका ज्यादा होगा किसका कम होगा, इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए अगर आप तीनों आइटम को T one, T two, T three तीनों आइटम को एक ही जगह पर रखते हो तो उन तीनों का तापमान जो है एक समान हो जाता है, तो तीनों का ही टेम्परेचर यहाँ पे बराबर हो जाएगा। बहुत सारे क्वेश्चन आपके इस टॉपिक से पूछे गए हैं और यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ वो डिस्कस करूंगी जो क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए। I hope ये जो ट्रांसफर ऑफ हीट है ये आपको यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। इसके अलावा इस चैप्टर को वाइंड अप करते हुए मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे जो समुद्र समीर है और यहाँ पे आप लोगों की भूमि समीर है यानी कि लैंड ब्रीज है, इसके कॉन्सेप्ट को डिस्कस कर रही हूँ। अब अगर हम यहाँ पे सी ब्रीज और लैंड ब्रीज के कॉन्सेप्ट को देखें तो बस आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा किस जगह पर होता है। ये जो सी ब्रीज है ये आपको दिन के समय में देखने को मिलेगा, जबकि ये जो आपका लैंड ब्रीज होता है, जो भूमि समीर होता है, वे आपको रात के समय में देखने को मिलेगा। अब दिन और रात का यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट है, अब जैसा कि आपको पता है कि दिन के समय में यहाँ पे जो लैंड होता है ये आपका बहुत ज्यादा इस वो हीट अप हो जाता है। अब लैंड अगर हीट अप हो जाएगा तो इसमें जो एयर होगी वे आपकी क्या हो जाएगी, वार्म हो जाएगी और वार्म एयर ऊपर की तरफ चले जाती है। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में समुद्र से यानी कि सी से जो आपका ठंडा यानी कि जो आपकी कोल्ड एयर है वे आपकी कहाँ आने लग जाएगी, लैंड की तरफ आ जाएगी। और क्योंकि अब मान के चलिए ये यहाँ पे लैंड है, ये यहाँ पे भूमि है और ये आपकी क्या है, ये यहाँ पे समुद्र है। तो होगा क्या कि दिन के समय में आपको देखने को मिला कि दिन के समय में लैंड जो थी वे आपकी भूमि जो थी वे आपकी बहुत गर्म हो गई और गर्म होने की वजह से एयर जो है वे आपकी क्या हो गई, यहाँ पे वार्म हो गई। और वार्म एयर कहाँ चले जाती, ऊपर की तरफ चले जाती, ये तो आपको पता है। तो इस केस में समुद्र से जो ठंडी हवा होगी वे आपकी कहाँ जाएगी, वे आपकी भूमि की तरफ जाएगी। क्योंकि समुद्र से आ रही है इसीलिए इसे यहाँ पे क्या बोला गया, इसे यहाँ पे समुद्र समीर बोला गया। अब इसका जस्ट उल्टा आपको यहाँ पे लैंड ब्रीज में देखने को मिलेगा। लैंड ब्रीज में क्या होगा कि रात के समय में लैंड जो होंगे ये आपके कूल हो जाएंगे और यहां से समुद्र की तरफ, यहां से समुद्र की तरफ जो कूल एयर है वो मूव करेगी। और क्योंकि इस बार कहां से कहां मूव कर रही है, लैंड से मूव कर रही है, वो भी कहां की तरफ, समुद्र की तरफ, तो इसे लैंड ब्रीज बोला गया। तो आपको ये देखना है कि कूल एयर कहां से कहां जा रही है। दिन के समय में कूल एयर जो है वो आपका समुद्र से लैंड की तरफ आ रही है, क्योंकि समुद्र से आ रही है इसीलिए इसे समुद्र समीर बोला गया। और रात के समय में ये आपको रात के समय में देखने को मिलेगा कि लैंड से, क्योंकि लैंड अब ठंडे हो गए हैं, भूमि अब ठंडी हो गई, तो कूल एयर कहां से कहां जा रहा है, लैंड से समुद्र की तरफ यानी कि सी की तरफ, तो इसे लैंड ब्रीज बोला गया। I hope यहां तक का कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा आपसे कुछ और चीजें यहाँ पे पूछी जाती हैं, जैसे कि ये पूछा जाता है कि हम लोग, अ, समर के दौरान हम लोग लाइट कपड़े क्यों पहनते हैं। तो देखिए जो आपके लाइट कलर के कपड़े पह-, क्यों पहनते हैं, क्योंकि जो डार्क कपड़े होते हैं ये क्या करते हैं, ये आपकी हीट को एब्जॉर्ब करते हैं, जिसकी वजह से हम लोगों को ज्यादा गर्मी लग सकती है। इसके अलावा आपसे ये पूछा जा सकता है कि ठंड में हम वुलन क्लोथ क्यों पहनते हैं। अब जो वुलन क्लोथ होते हैं, जो गर्म कपड़े होते हैं, ये आपके कुचालक होते हैं, पुअर कंडक्टर होते हैं। तो पुअर कंडक्टर होने से ये क्या कर लेते हैं, हीट को ट्रैप करते हैं और हीट को ट्रैप करने से आपकी बॉडी में गर्माहट बनी रहती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो कि साथ में आपको पता होने चाहिए। अब मैं आप लोगों के साथ फ्रिक्शन यानी कि घर्षण इस चैप्टर को डिस्कस करूंगी, जो कि बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है। उसके बाद हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे।
अब मैं आप लोगों के साथ इस सेशन को यहाँ पे कंटिन्यू करूंगी और अब मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी यहाँ पे फ्रिक्शन यानी कि घर्षण के बारे में। अब देखिए फ्रिक्शन होता क्या है, घर्षण क्या है, इसके प्रकार क्या-क्या हैं, इसको कैसे कम कर सकते हैं, इसको कैसे बढ़ा सकते हैं, इसको जरा देखेंगे। तो सबसे पहले तो देखिए फ्रिक्शन को समझने के लिए मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे एक डायग्राम बनाऊंगी। तो यहाँ पर एक गाड़ी है जो कि कहाँ की तरफ मूव कर रही है, ये गाड़ी आगे की तरफ इस तरीके से मोशन कर रही है। तो देखिए अगर कोई भी चलती हुई चीज है जो कि एक तरफ आगे बढ़ रही होगी तो उसको पीछे से एक धक्का लगेगा जिसको आप घर्षण के नाम से जानते हैं। यानी कि घर्षण क्या है, एक अपोजिंग फोर्स है। क्या होता है ये अपोजिंग फोर्स होता है जो कि किसी भी मोशन के विपरीत दिशा में लगता है। तो आपको ये पता होना चाहिए। और एक चीज और, इस चीज को आप कभी भी फिनिश नहीं कर सकते, इसको आप समाप्त नहीं कर सकते। इसको हम यहाँ पे कम कर सकते हैं या फिर इसको आप ज्यादा कर सकते हो, बट इसको आप फिनिश नहीं कर सकते। यानी कि आप ये नहीं बोल सकते कि हम पूरी तरीके से घर्षण को मिटा सकते हैं। अगर कोई भी वस्तु जो होती है वे आपके संपर्क में हो, कैसे हो, अगर कोई भी चीज आपके कांटेक्ट में होती है तो उसमें आपको यहाँ पे फ्रिक्शन जो है, घर्षण जो है देखने को मिलता है। और ये किस वजह से होता है, ये सरफेस में इरेगुलरिटी की वजह से होता है। जितना इस तरीके से आपका सरफेस होगा, दो अलग-अलग सरफेस इस तरीके से कांटेक्ट में होंगे, उतना आपका फ्रिक्शन ज्यादा होगा। यानी कि फ्रिक्शन ज्यादा कब होगा, जब आपका सरफेस यहाँ पे रफ होगा। अ, ज्यादा फ्रिक्शन कहाँ पे देखने को मिलेगा, रफ सरफेस में, और कम कहाँ पे देखने को मिलेगा, स्मूथ सरफेस में। जो ज्यादा स्मूथ सरफेस होती है, जो चिकनी सरफेस होती है, उसमें क्या देखने को मिलेगा, उसमें चीजें जो है आसानी से निकल पाएंगी। जैसे कैरम बोर्ड, जब आप कैरम खेलते हो तब उसमें हम पाउडर छिड़कते हैं। पाउडर क्यों छिड़कते हैं, ताकि सरफेस जो है स्मूथ बन सके, और अगर सरफेस स्मूथ होगा तो फ्रिक्शन यानी कि घर्षण बल जो अपोजिंग फोर्स है वो कम हो जाएगा, तो ऐसे केस में जो गोटियां होंगी वो आसानी से जा पाएंगी। तो सिंपल सी बात है कि फ्रिक्शन जो होगा वो आप कम कर सकते हो, ज्यादा कर सकते हो, बट फिनिश नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप ये आपको पता होना चाहिए। और फ्रिक्शन किसकी वजह से होता है, सरफेस में इरेगुलरिटी की वजह से। सरफेस जितना आपका रफ होगा उतना फ्रिक्शन आपका ज्यादा होगा, और जितना आपका सरफेस जो होगा स्मूथ होगा उतना फ्रिक्शन आपको कम देखने को मिलेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कहाँ लगता है, किस दिशा में लगता है, ये आपका विपरीत दिशा में लगता है, अपोजिट फोर्स है, अपोजिंग फोर्स होता है किसी भी मोशन का। इसके अलावा अगर हम इसके टाइप की बात करें, सबसे पहला होता है स्टैटिक फ्रिक्शन।
अगर कोई चीज जो है आपकी रुकी हुई है, अगर कोई चीज अभी रेस्ट पोजीशन में है और रेस्ट से आप इसे मोशन में लेके आना चाह रहे हो, क्या मैंने बोला, रेस्ट से आप इसे मोशन में लेके आना चाह रहे हो, तो आपको यहाँ पे फोर्स लगाना पड़ेगा, पर वो फोर्स जो है उसको एक फोर्स रोक रहा होगा जो कि है यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन। इसके अलावा स्लाइडिंग फ्रिक्शन, जो चीज आपकी स्लाइड कर रही होगी एक सरफेस से दूसरे सरफेस की तरफ, उसमें लगेगा। और अगर कोई चीज रोल कर रही है तो उसमें रोलिंग फ्रिक्शन यहाँ पे लगेगा। अब इस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन आते हैं, सबसे पहले तो ये पूछा जाता है कि कौन सा टाइप किससे ज्यादा है, तो ये एरो अच्छे से आप रट लेना, अगर क्वेश्चन आते हैं तो यहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहले स्टैटिक फ्रिक्शन सबसे ज्यादा होता है, उसके बाद यहाँ पे जो स्लाइडिंग फ्रिक्शन है, उसके बाद रोलिंग फ्रिक्शन। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर कोई वस्तु जो है वे आपकी रेस्ट पोजीशन में है, रेस्ट में है, तो इसमें क्या स्टैटिक फ्रिक्शन लगेगा? इसमें स्टैटिक फ्रिक्शन नहीं होगा, इसमें स्टैटिक फ्रिक्शन नहीं होगा। अब आप कहेंगे आपने तो बोला था रेस्ट वाली चीजों में होता है, रेस्ट वाली चीजों को अगर आप मोशन में लेके आ रहे हो, यानी कि इस पे आप अगर फोर्स लगा रहे हो तब स्टैटिक फ्रिक्शन होगा। अगर ये रेस्ट पे है, इसको हम टच भी नहीं कर रहे, इसको हमने टच नहीं किया है, ये अभी वैसे का वैसे ही है, तब इसमें स्टैटिक फ्रिक्शन भी नहीं होगा। अगर आप इसमें फोर्स लगा रहे हो, बल लगा रहे हो ताकि ये मूव करे, तब जाके इसमें स्टैटिक फ्रिक्शन होगा, जब तक ये मूव ना करती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल एक बड़ी सी गाड़ी है जिस जो कि नॉर्मल खड़ी है, तो उसमें कोई बल नहीं लगेगा, पर अगर मैं उसे धक्का देने की कोशिश कर रही हूँ पर वो हिल नहीं रही, तब इसमें स्टैटिक फ्रिक्शन होगा। तो दोनों चीजों में डिफरेंस है, आपको ये समझना होगा। अब जैसे कि मैंने कहा कि फ्रिक्शन को हम कम कर सकते हैं या ज्यादा कर सकते हैं, बट फिनिश नहीं कर सकते। इस पॉइंट को तो आप अलग से स्टार मार्क कर लीजिएगा, कई सारे कंफ्यूजन क्वेश्चन यहीं से बनते हैं। तो फ्रिक्शन को कम कैसे किया जाए? अब देखिए फ्रिक्शन कम कैसे होगा, जब सरफेस आपका स्मूथ होगा, ये तो मैंने आपको बता दिया। अब सरफेस स्मूथ कैसे आप बना सकते हो? आप जैसे हम लोग साइकिल चलाते हैं तो उसकी जो चेन होती है हम उसमें ग्रीस डालते हैं, हम जैसे मशीन के पार्ट्स में हम ऑयल डालते हैं, कोई ल्यूब्रिकेंट अगर आप डालते हो तो फ्रिक्शन कम हो जाएगा। इसके अलावा आपने सुना होगा मशीन के पार्ट में इस तरीके का एक सब्सटेंस होता है, अगर कभी अ, कोई अ, जैसे फैन वगैरह खुला भी आपने देखा होगा तो उसके अंदर आपको बॉल बेयरिंग दिखेगी। ये जो बॉल बेयरिंग होती है ये मशीन को आसानी से चलने में मदद करती है, यानी कि फ्रिक्शन को कम करने में यहाँ पे मदद करती है। अब फ्रिक्शन के एडवांटेज कैसे हैं और फ्रिक्शन को आप बढ़ा कैसे सकते हैं? फ्रिक्शन को बढ़ाने के लिए सरफेस आपका रफ होना चाहिए। रफ जितना ज्यादा सरफेस होगा उतना ज्यादा आपका फ्रिक्शन क्या होगा, क्या यहाँ पे ज्यादा होगा। अब रफ सरफेस जैसे कि आपने देखा होगा स्पोर्ट्स पर्सन के जो शूज होते हैं उसके नीचे स्पाइक्स होते हैं। अब वो स्पाइक्स उन्हें मदद कैसे करते हैं?
अगर हम यहाँ पे देखें तो स्पोर्ट्स पर्सन के जो जूते हैं वे किस जगह पे चलने में मदद कर रहे हैं उन्हें, एक ऐसे सरफेस पे जो कि बहुत स्मूथ है, तो ऐसे में वो फिसल सकते हैं। तो यहाँ पर स्पोर्ट्स पर्सन के जो शूज होते हैं उनके नीचे स्पाइक्स जो होते हैं वे थोड़ा सा फ्रिक्शन यहाँ पे बढ़ा देते हैं, जिससे वो ग्रिप बना के वहाँ पे आसानी से चल पाते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए। इसके अलावा फ्रिक्शन, अगर एक तरीके से फ्रिक्शन की वजह से किसी भी चीज को आप रोक रहे हो तो ये तो कहीं ना कहीं एक नेगेटिव चीज है कि आप चलना चाह रहे हो वो चीज रोक रही है, बट इसके एडवांटेज क्या है हमारी डे टू डे लाइफ में। फ्रिक्शन हमें किसी भी चीज के ऊपर वॉक करने में मदद करता है। अगर फ्रिक्शन फोर्स ना हो तो आप वॉक नहीं कर पाओगे। इसके अलावा यहाँ पे बता रखा है वॉक करता है कोई भी पर्सन विदाउट स्लिप, जैसे कि मैंने अभी स्पोर्ट्स पर्सन का एग्जाम्पल दिया। इसके अलावा मैस्टिक, जैसे कि आपको पता है कि जब आप उसे घिसते हो तब जाके वो चीज जलती है, यानी कि माचिस की तिल्ली जो जलती है वो फ्रिक्शन की वजह से, घर्षण की वजह से जलती है। आप, मैं इस पेन को होल्ड कर पा रही हूँ ये फ्रिक्शन की वजह से, लिख पा रही हूँ फ्रिक्शन की वजह से, क्योंकि दो सरफेस के बीच में कांटेक्ट हो रहा है और इनमें इरेगुलरिटी की वजह से फ्रिक्शन बढ़ रहा है। I hope इतना एरिया आपको यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। अब मैं आप लोगों के साथ इन दोनों चैप्टर से जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए वो यहाँ पे डिस्कस करती हूँ, ताकि ये सेशन यहाँ पे अच्छे से कंबाइन हो। अब मैं आप लोगों के साथ कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करूंगी जो कि आज के इस टॉपिक पे बेस्ड हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, हमसे पूछा गया है an object of mass 5 KG। एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास कितना है, जिसका द्रव्यमान हमें यहाँ पे 5 केजी दे रखा है और ये मूव कर रहा है एक स्मूथ फ्रिक्शनलेस सरफेस पे। तो देखिए इस वर्ड से आपका ये क्वेश्चन पूरी तरीके से डिकोड हो जाएगा। अब फ्रिक्शन क्या होता है, घर्षण क्या होता है, मैंने आपको बताया था कि घर्षण शब्द का मतलब है कि एक ऐसी फोर्स जो कि आपको क्या कर रही है, अपोज कर रही है, आपको रोक रही है। पर ये जो ऑब्जेक्ट है जिसका भार कितना है, जिसका द्रव्यमान कितना है, जिसका मास है यहाँ पे 5 केजी, वो एक ऐसे सरफेस पे मूव कर रहा है जो कि स्मूथ और फ्रिक्शनलेस है। अगर स्मूथ और फ्रिक्शनलेस सरफेस है it means उसे पीछे से कोई धक्का जो है, कोई फोर्स जो है उसे नहीं खींच रहा। तो जिस स्पीड से वो जा रही होगी उसी स्पीड से वो जाते रहेगी। ये आपको ये चीज पता होनी चाहिए। अब आगे यहाँ पे बोल रखा है कि अगर आप चाहते हो कि आप कितना फोर्स लगाओ कि ऑब्जेक्ट कांस्टेंट यानी कि सेम वेलोसिटी से मूव करे। अभी कितनी वेलोसिटी से मूव कर रहा है यहाँ पे 10 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा है और इसका द्रव्यमान कितना है, इसका मास है 5 केजी। अगर ये स्मूथ फ्रिक्शनलेस सरफेस पे है जिसमें पीछे से कोई फोर्स इसे नहीं खींच रही है तो जिस स्पीड से ये जा रही होगी उसी स्पीड से चलती रहेगी। अभी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे फ्रिक्शन का एडवांटेज क्या है कि आप वॉक वगैरह कर सकते हो।
आप वॉक कर सकते हो, रनिंग कर सकते हो। क्यों? क्योंकि अगर आप वॉक कर रहे हो तो ऐसा नहीं है कि आप चलते रहोगे, आपको एक फोर्स पीछे से खींच रही है जिसकी वजह से आप रुक भी सकते हो। तो इस वजह से आप कहोगे फ्रिक्शन कहीं ना कहीं आपको मदद ही कर रहा है चलने में, रुकने में, भागने में, दौड़ने में। पर अगर एक स्मूथ फ्रिक्शनलेस सरफेस है तो यानी कि ब्रेक उसमें है ही नहीं, और ब्रेक नहीं है तो आप कहोगे कि बिना ब्रेक के वो गाड़ी चलती रहेगी, रुकेगी नहीं। तो इसमें जो फोर्स आपको लगाना होगा उसे कांस्टेंट यानी कि सेम स्पीड से मूव करने के लिए वो लगाना होगा शून्य न्यूटन। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का फर्स्ट जो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर है। अब मैं आपके साथ यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करती हूँ। अब यहाँ पे बोल रखा है कि जो जूतों में सोल होती है, यहाँ पे जो लगाई जाती है सोल, वो किस चीज में मदद करती है? अगर ये एक जूता है तो हम नीचे से यहाँ पे सोल लगाते हैं। अब ये सोल जो है खास करके जो स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं उनके शूज में यहाँ पे लगाई जाती है। ये किस चीज में मदद करती है? सबसे पहले तो स्पोर्ट्स पर्सन जो है वो स्मूथ सरफेस पे मूव करते हैं। अब स्मूथ सरफेस पे कोई भी मूव कर रहा है तो ऐसा हो सकता है स्मूथ सरफेस पे मूव करते हुए आप लोग यहाँ पे गिर सकते हो। तो ये जो आपके यहाँ पे सोल लगाए जाते हैं, ये सोल करते क्या है, ये फ्रिक्शन को इंक्रीज कर देते हैं, यानी कि इनको गिरने नहीं देते। सिंपल सी बात है कि सरफेस अगर बहुत ज्यादा स्मूथ होगा तो ऐसे में आप फिसल सकते हो। तो आप अपने जूतों में ये जो सोल लगा रहे हो, इससे क्या हो रहा है, इससे जो यहाँ पे घर्षण है वो यहाँ पे बढ़ जा रहा है और जिसकी वजह से कहीं ना कहीं आप नहीं गिरते। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो बी ऑप्शन है वो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। यहाँ पे बोल रखा है कि एक बॉक्स है जो कि एक रूम में पड़ा हुआ है। एक बॉक्स इस तरीके से हमें यहाँ पे बताया गया है और रेशमा यहाँ पे एक फोर्स अप्लाई कर रही है कि वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे मूव करे। तो सिंपल सी बात है कि रेशमा इसे क्या कर रही है, रेशमा इसे खींचने की कोशिश कर रही है। ये रही रेशमा और रेशमा ने लगाया यहाँ से फोर्स। तो रेशमा को किस फोर्स से ज्यादा फोर्स यहाँ पे लगाना पड़ेगा कि वो ब्लॉक हिल जाए? मैंने आपको बताया था कि रुकी हुई चीज पे घर्षण नहीं लगता, पर अगर कोई व्यक्ति जो है या कोई भी चीज उसे खींच रहा है या मूव करने की कोशिश कर रहा है, तब यहाँ पे एक फ्रिक्शन लगता है जिसको बोलते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन, जो कि उसे मूव नहीं होने देता। जब तक वो ऑब्जेक्ट मूव नहीं हो रहा तब तक यहाँ पे स्टैटिक घर्षण लगता है, स्टैटिक फ्रिक्शन लगता है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का ए जो ऑप्शन है ये वो करेक्ट आंसर है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने वाले हैं जिसके अंदर हमें असर्शन और रीजन यानी कि अभिकथन और कारण हमें यहाँ पे दे रखा है। अब यहाँ पे बोल रखा है, अभी मैंने जब आपको ये टॉपिक डिस्कस किया था फ्रिक्शन का, तब मैंने कैरम बोर्ड का एग्जाम्पल लिया था कि कैरम बोर्ड के ऊपर आप यहाँ पर क्या करते हो, आप यहाँ पे पाउडर डालते हो।
कैरम बोर्ड के ऊपर क्या डालते हैं हम, यहाँ पे पाउडर डालते हैं और पाउडर डालने से क्या हो जाता है, वो सरफेस स्मूथ हो जाती है, तो कैरम की जो गोटियां होती है वह आसानी से मूव करती है। सिंपल सी बात है, ये तो हर किसी ने अपनी डे टू डे लाइफ में देखा है। अब यहाँ पे बोल रखा है कि एक लड़का जो है वो ऑब्जर्व करता है कि कैरम बोर्ड की जो गोटियां हैं, कैरम बोर्ड के जो स्ट्राइकर्स हैं वो इजीली मूव करते हैं अगर उसकी सिस्टर जो है टेल्कम पाउडर उसके ऊपर डालती है। तो ये तो आप सभी ने घरों में ऑब्जर्व किया होगा। अब आगे यहाँ पे बोल रखा है कि टेल्कम पाउडर जो होता है ये फ्रिक्शन को बढ़ा देता है। अगर फ्रिक्शन बढ़ जाता, सिंपल सी बात है, अगर फ्रिक्शन बढ़ जाता तो उसकी जो मूवमेंट है वो यहाँ पर कम हो जाती, क्योंकि फ्रिक्शन किसी चीज को रोकने का काम करता है। तो फ्रिक्शन जो है यहाँ पे वो कम करने की कोशिश कर रही है यहाँ पे उस लड़के की सिस्टर, ताकि टेल्कम पाउडर डाल के कैरम के जो स्ट्राइकर हैं वो आसानी से मूव कर सके। तो हम कहेंगे यहाँ इंक्रीज नहीं होगा, यहाँ क्या होगा, डिक्रीज। तो इस हिसाब से ए जो है वो आपका सही है और आर जो है यहाँ पे फॉल्स है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने है जिसके अंदर बोल रखा है which of the following activity is meant to reduce friction for useful outcome. किसी एक जरूरी कार्य के लिए, उपयोगी, अ, परिणाम के लिए यहाँ पे आपको बताना है कि घर्षण को हम किस जगह पर कम कर रहे हैं। तो देखिए सबसे पहले तो अगर आप जूतों की सोल में यहाँ पे अगर आप तले में खांचे बना रहे हो तो फ्रिक्शन को बढ़ाने का काम करता है ताकि ग्रिप जो है वो बनी रहे। अभी मैंने आपको डिस्कस किया था, ये नहीं होगा। इसके अलावा अगले ऑप्शन में है कि अगर आप ट्रक में टायर लगाते हैं, ट्रक में हम टायर भी इसलिए लगा रहे हैं ताकि फ्रिक्शन जो है वो बढ़ सके। अ, जो कॉन्टैक्ट है ट्रक के, अगर टायर्स की बात करें तो इस तरीके से खांचे जो है वो बने होते हैं जो कि, अ, जमीन और ट्रक के टायर के बीच में एक कॉन्टैक्ट बनाने का काम करता है। जितना रफ सरफेस होगा उतना ज्यादा घर्षण होगा। अब इसके अलावा यहाँ पे है जो ब्रेक पैड है, ब्रेक पैड भी किसी चीज को रोकने का काम करते हैं। ब्रेक का मतलब क्या है, किसी चीज को रोकना, तो ये भी नहीं होगा। पर अगर आप ग्रेफाइट डालते हो मशीन के पार्ट्स में या मशीन के पार्ट्स में कोई ऑयल डालते हो तो वो क्या करता है, वे आपका घर्षण को कम करता है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का फोर्थ जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। अब हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें आपको तीनों टाइप का फ्रिक्शन, जो कि एक है स्टैटिक, एक है आपका स्लाइडिंग और एक है आपका रोलिंग, तीनों टाइप यहाँ पे आपको इस तरीके से लिख लेना है। इनका रिलेशन मैंने आपको बता रखा है। अब इस रिलेशन के हिसाब से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे बोल रखा है स्टैटिक फ्रिक्शन आपका स्लाइडिंग फ्रिक्शन से कम होता है, जो कि गलत है, स्टैटिक वाला ज्यादा होता है। अब बोल रखा है कि रोलिंग फ्रिक्शन जो होता है ये स्लाइडिंग फ्रिक्शन से ज्यादा होता है, रोलिंग वाला कम होता है स्लाइडिंग से, तो ये भी गलत है।
Static friction is smaller than sliding friction. Static तो सबसे ज्यादा होता है तो ये गलत है। अगला है sliding friction is more than rolling friction. Sliding sorry, ये जो स्लाइडिंग फ्रिक्शन है ये रोलिंग फ्रिक्शन से ज्यादा है, ये सही है, but less than static friction, यानी कि ये जो स्लाइडिंग फ्रिक्शन है वो रोलिंग फ्रिक्शन से तो ज्यादा है, स्टैटिक फ्रिक्शन से कम है। ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही दे रखा है। अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करूंगी, जिसके अंदर बोल रखा है कि एक लेबोरेटरी थर्मामीटर है जिसमें पांच स्मॉल डिवीजन जो है वो शो किए गए। पांच स्मॉल डिवीजन यानी कि ये आपका 55 डिग्री सेल्सियस है और ये आपका 56 डिग्री सेल्सियस है। इसके बीच में कितने डिवीजन है? इसके बीच में इस तरीके से पांच पांच का यहाँ पे गैप है। तो अगर हम ये देखें तो इसमें से कौन सी रीडिंग जो है इस थर्मामीटर के लिए सही होगी? तो मैंने अभी आपको बताया था कि जो आपके पांच डिवीजन वाले थर्मामीटर होते हैं और अगर आप उसका एक लीस्ट काउंट निकालते हैं एक बटे पांच करके तो ये आता है जीरो पॉइंट टू, यानी कि ये पॉइंट आपका क्या होगा 55.2, ये पॉइंट होगा 55.4, ये पॉइंट होगा 55.6, ये होगा 55.8। तो इस हिसाब से 55.1 तो नहीं आ सकता, 5 भी नहीं आ सकता, 25 भी नहीं आ सकता, तो 55.25 जो है इनके बीच में आपको देखने को मिलेगा। I hope ये क्वेश्चन और ये टाइप आपको क्लियर हुआ होगा। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। बहुत इजी क्वेश्चन है। जो हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है वो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में कितना होता है? सेल्सियस में होता है 37 डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में होता है 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का फर्स्ट जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। बहुत सारे आपके डायरेक्ट जो फैक्चुअल क्वेश्चन है वो भी आते हैं, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, यहाँ पे बोल रखा है एक सिचुएशन दे रखी है और हमें बताना है कि ये किसकी डेफिनेशन है। डिफ्यूजन क्या होता है ये सबसे पहले तो मैं आपको ये समझा देती हूँ। जब आपके गैस पार्टिकल्स जो होते हैं वे आपके क्या करें, वे एक दूसरे के साथ इंटरमिक्स हो जाएं, या फिर आप कह लीजिए कि परफ्यूम जो है जब गैस पार्टिकल के साथ इंटरमिक्स होता है तो उसको डिफ्यूजन कहते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा हम लोगों को बोल रखा है कि air near the heat source get hot and rise up, यानी कि जो हीट सोर्स यहाँ पे मैंने लगाया है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो हीट सोर्स के पास है वो आपकी हीट होंगे और वो ऊपर की तरफ जाने लग जाएंगे, और जो साइड की एयर होंगी, जो ऊपर की एयर होंगी साइड वाइज ऐसे आएंगी। इस तरीके का सर्कुलर मोशन अभी मैंने आपको कराया था कि किसके अंदर देखने को मिलता है, ये आपको कन्वेक्शन के अंदर मिलता है। ये तो जस्ट मैंने समझाने के लिए बोला, आपको स्टेटमेंट पढ़ते ही पता होना चाहिए था कि ये आपका कन्वेक्शन का एग्जाम्पल है, कन्वेक्शन के बारे में यहाँ पे बात चल रही है।
अब देखिए बहुत इजी, बहुत अच्छा क्वेश्चन कह रहे हैं कि अमन जो है एक प्लास्टिक बॉटल, एक वुडन स्पूल और एक मेटालिक स्पून को ओवरनाइट एक फ्रिज में रखता है और ओवरनाइट अगर किसी जगह पे रखा जाए तो उन सभी का टेम्परेचर जो है वो 30 डिग्री सेल्सियस बन जाएगा। चाहे वो स्टील की चीज़ें हैं, चाहे वो लकड़ी की चीज़ें हैं, चाहे वो प्लास्टिक की चीज़ें हैं, तीनों का टेम्परेचर जो है वो फ्रिज के टेम्परेचर के बराबर आ जाता है। ये आप घर में भी इस चीज़ को देख सकते हैं, चाहे आप किसी भी तरीके का आइटम उसमें रखते हैं, सबका टेम्परेचर जो है वो बराबर आ जाता है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का फोर्थ जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम इसी टाइप का है ताकि आपको और अच्छे से अंडरस्टैंडिंग बने। यहाँ पे बोल रखा है कि हरी जो है एक यहाँ पे ग्लास वाटर बॉटल और एक प्लास्टिक वाटर बॉटल, एक ग्लास की कांच की वाटर बॉटल, एक प्लास्टिक की वाटर बॉटल को ओवरनाइट वो रेफ्रिजरेटर में रखता है और रेफ्रिजरेटर में रखने के बाद वो देखता है कि यहाँ पे ही instantly put the thermometer, उसके बाद वो थर्मामीटर को पुट करता है उसमें और देखता है कि जो प्लास्टिक की बॉटल है उसका टेम्परेचर कितना है, उसका टेम्परेचर है 10 डिग्री सेल्सियस। अगर प्लास्टिक के बॉटल के टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस है तो ग्लास वाटर के बॉटल का टेम्परेचर कितना होगा, दोनों का टेम्परेचर बराबर होगा पिछले क्वेश्चन की तरह, तो आप कहोगे ऑलमोस्ट इक्वल टू 10 डिग्री, यानी कि लगभग इसका भी 10 डिग्री सेल्सियस के बराबर होगा। तो इस क्वेश्चन का थर्ड जो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर है। अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ जिसके अंदर हमें असर्शन रीजन यहाँ पे पूछ रखा है। अब यहाँ पे हम लोगों को क्या बोल रखा है कि असर्शन रीजन के अंदर टेम्परेचर एक कंडक्टर का ज्यादा होगा इंसुलेटर का, इंसुलेटर से अगर उसे ओवरनाइट एक जगह पे रखा जाए। तो ओवरनाइट वाला कॉन्सेप्ट कहीं पर भी आ जाए आपको आंख बंद करके याद रखना है, चाहे आप कंडक्टर ले लो, चाहे आप इंसुलेटर ले लो, यानी कि चाहे आप सुचालक लो, चाहे आप कुचालक लो, यहाँ पे सभी अगर एक जगह पे रखे हुए हैं और एक समान ताप में रखे हैं तो सबका टेम्परेचर जो है वो बराबर ही होगा। इसके आगे इसका कारण क्या बता रखा है, ये बता रखा है कि कंडक्टर से हीट फ्लो जल्द यहाँ पे जो है हीट फ्लो जो है कंडक्टर से स्लोली होता है और वो जल्दी हीट हो जाते हैं। ऐसा कुछ नहीं है, दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि जैसा मैंने कहा कि अगर आप ओवरनाइट किसी भी चीज को एक ही टेम्परेचर में रखते हो तो वो सबका सेम टेम्परेचर आ जाता है। इस तरीके का हम ये थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे देख पा रहे हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि अलीशा जो है, अलीशा को फीवर आया है, बहुत ज्यादा हाई फीवर आया है और उसका जो टेम्परेचर है वो 102 डिग्री सेल्सियस से दो डिवीजन ज्यादा है राइट हैंड की तरफ। तो सिंपल सी बात है कि 101 ये है और यहाँ पे होगा आपका 102 और 5 वाला डिवीजन की यहाँ पे बात कर रहे हैं तो मैंने इस तरीके से 5 डिवीजन बना दिया। अगर 5 के डिवीजन का स्केल है तो अगर आप इसका लीस्ट काउंट निकालते हैं तो ये आप याद भी कर सकते हैं two point, uh, zero point two होता है। तो ये आपका हो जाएगा one, uh, one hundred one point two, ये हो जाएगा आपका 101.4, क्योंकि दो दो आपको आगे बढ़ना है, अ, एक सौ एक पॉइंट छः, एक सौ एक पॉइंट आठ। तो यहाँ पे क्या बोल रखा है कि अलीशा का जो टेम्परेचर है वो राइट हैंड की तरफ, मतलब सीधे हाथ की तरफ आगे बढ़ते हुए 101 डिग्री से 2 पॉइंट ज्यादा है, 2 पॉइंट ज्यादा यानी कि, अ, एक पॉइंट ये, दूसरा पॉइंट ये, यानी कि इसका टेम्परेचर कितना होगा 101.4 डिग्री सेल्सियस। I hope ये क्वेश्चन और ये टाइप आपको क्लियर हो रहे होंगे। ये क्वेश्चन आप लोगों का 2023 में और साथ ही साथ अभी जुलाई 7 जुलाई को जो पेपर आया उसमें रिपीटेड क्वेश्चन था, जैसा आपको एक वो डाउट होता है कि क्या क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो यस रिपीट होते हैं, बस आपको उस कॉन्सेप्ट को समझना है, कॉन्सेप्ट जरूर रिपीट होते हैं। अब यहाँ पे बोल रखा है कि, uh, which of the following statement is not true regarding mode of transfer of heat. तो देखिए सबसे पहले कन्वेक्शन जो है मैंने अभी आपको बताया था ये आपका लिक्विड और गैसेस में ही होता है, क्योंकि पानी के अंदर के वाटर मॉलिक्यूल के बीच में होता है, तो ये आपका सही है, ये इस क्वेश्चन का आंसर नहीं होगा। रेडिएशन जो है वो आपका गैसेस में नहीं होता, रेडिएशन के लिए कोई भी मीडियम की जरूरत नहीं होती, मैंने अभी आपको बताया था, ये भी सही है। Conduction can takes place in gases, conduction जो होता है वे आपका किसमें होता है, वे आपका सॉलिड और लिक्विड में होता है। अभी मैंने आपको कॉन्सेप्ट के अंदर भी ये पॉइंट बताया था, तो ये यहाँ पे गलत हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे बोल रखा है heat can be transfer from one mode to another mode simultaneously, ये सही है। हीट जो है एक मोड से दूसरे मोड तक ट्रांसफर हो सकती है। यहाँ पे गलत कौन सा है, यहाँ पे गलत है थर्ड ऑप्शन, यानी कि चालन गैसेस में भी हो सकता है, ये आपको गलत दे रखा है। इसके अलावा टेम्परेचर से रिलेटेड मैक्सिमम मिनिमम टेम्परेचर जो हमने अभी देखा कि एक थर्मामीटर होता है जो कि एयर टेम्परेचर आपका मापता है, तो उसमें मैक्सिमम मिनिमम थर्मामीटर का और इसका टेम्परेचर हमें पता चलता है। अब यहाँ पे बोल रखा है कि ये आपको एक पूरा टेबल दे रखा है और इस तरीके का टेबल देके आपको एक कौन से प्लेस के बारे में बता रहा है। तो इस कॉन्सेप्ट को आपको बहुत अच्छे से समझना है ताकि इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आप इजीली यहाँ पे कर पाएंगे। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को कुछ बेसिक चीजें बता देती हूँ। यहाँ पे शिमला तो आंसर नहीं हो सकता। अब आप कहेंगे क्यों नहीं हो सकता, भाई शिमला में कभी देखा है जनवरी में तेईस डिग्री सेल्सियस, यहाँ पे तो शिमला होता है तो नेगेटिव होना चाहिए था टेम्परेचर, मैक्सिमम भी नेगेटिव मिनिमम भी नेगेटिव, क्योंकि वो ठंडी जगह है। तो सिंपल सी बात है, आप इस तरीके से डिकोड कर पाओगे। इसके अलावा कुछ और चीजें आपको पता होनी चाहिए जो साउथ के रीजन होते हैं।
उनमें मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर जो होते हैं ये ऑलमोस्ट आपके बराबर होते हैं, ऑलमोस्ट ये सेम होते हैं, इनमें जो डिफरेंस होता है वह कम होता है। यानी कि ये 23 है तो ये भी 21 या 22 के आसपास होना चाहिए, ज्यादा फर्क नहीं होता, या 20 होना चाहिए, इससे ज्यादा फर्क नहीं होगा। तो ये चेन्नई और कोची नहीं हो सकता। और अगर आप यहाँ पे देखें जनवरी में भी जो मैक्सिमम टेम्परेचर 23 जा सकता है, और अगर हम जून जुलाई की तो बात ही क्या करें, तो वो जगह आपकी जोधपुर यानी कि राजस्थान का पार्ट वो हो सकती है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का सेकंड जो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर होगा। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ, जिसके अंदर बोल रखा है कि इनमें से कौन सा आपका करेक्ट है, एक कौन सा यहाँ पे रीजन करेक्ट है कि हम वाटर को यूज नहीं करते एक यहाँ पे थर्मामेट्रिक लिक्विड के अंदर। सबसे पहले तो ये ट्रांसपेरेंट होता है, आपको दिखेगा ही नहीं कि वो मतलब उसका जो लेंथ है वो कहाँ तक गया है। इसके अलावा अगर हम वाटर की बात करें तो इसका फ्रीजिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट, फ्रीजिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है और बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो बहुत कम होता है अदर लिक्विड के कंपैरिजन में। तो ये आप अपने पॉइंट्स में आप ऐड भी कर सकते हैं। तो ये दो रीजन की वजह से हम कहेंगे कि हम वाटर को यूज नहीं करते। तो इस क्वेश्चन का ए एंड सी जो है वो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा कि पानी को इसलिए यूज नहीं करते, सबसे पहले तो वो पारदर्शी है, ट्रांसपेरेंट है। इसके अलावा इसका हायर फ्रीजिंग पॉइंट और लोअर बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पे देखने को मिलता है as compare to other liquid, तो इस वजह से हम इसे यहाँ पे यूज नहीं करते। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये कॉन्सेप्ट अभी मैंने आपके साथ डिस्कस भी किया था कि एक बीकर है जो कि एक लार्ज कंटेनर में पानी रखा हुआ है और अनीता जो है उसे यहाँ पे 250 ml और दूसरा बीकर जो है 750 ml इसमें वो रिफिल करती है। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही होगा? सबसे पहले तो टेम्परेचर दोनों का ही सेम होगा, ये मैंने आपको बार-बार इस पॉइंट को बताया था। हीट दोनों का सेम नहीं होता है और अगर हम यहाँ पे देखें टेम्परेचर दोनों का समान होता है, किसी का कम ज्यादा होता है, ऐसा नहीं होता, तो ये गलत है। इसके अलावा हीट जो है ए में यहाँ पे कम होगा, बी में ज्यादा होगा, ये सही है। तो यहाँ पे अगर हम मोटे-मोटे तौर पे इन सभी स्टेटमेंट को देखें तो ए और डी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का सेकंड जो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर है। I hope आज के सेशन आपको पसंद आया होगा। आज के सेशन में इतना ही। आ, अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.